Hello everyone, welcome back to my channel. आज हम लोग बात कर रहे हैं कि टीजीटी होम साइंस का फॉर्म कैसे फिल करना है। जैसे कि आप देख सकते हैं 2020 में जो विज्ञप्ति आई थी होम साइंस और होम साइंस या फिर अदर सारे ही सब्जेक्ट की टीजीटी और पीजीटी की, तो उसमें आ, आपने फॉर्म फिल किया होगा, लेकिन कुछ कारणोंवश वो विज्ञप्ति आपकी कैंसिल कर दी गई और 2021 में उसको फिर से पब्लिश किया गया है। अगर आप किसके अंतर्गत फॉर्म फिल करना चाहते हैं या फिर आप होम साइंस में फॉर्म फिल करते वक्त कोई प्रॉब्लम, कंफ्यूजन या फिर प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं, जैसे कि हर स्टूडेंट जो फेसबुक पेज पर और अपने आ, हमारे यूट्यूब चैनल पर कमेंट्स में पूछ रहे हैं कि मैम इस वाले पोर्शन में क्या भरा जाएगा, इस वाले कंफ्यूजन को दूर करने के लिए आज हम आपको यहाँ वीडियो प्रोवाइड करा रहे हैं। इसमें बेसिकली आपको पता चलेगा कि इसका प्रोसीजर क्या है और साथ में ही आपको क्लियर हो जाएगा कि आपको उस पर्टिकुलर, इस वाले पर्टिकुलर ऑप्शन में क्या फिल करना है। तो आपको सबसे पहले आ, अपनी वेबसाइट लॉगिन करनी है जो है U P S C S S B dot O R G. इसके थ्रू आप पर्टिकुलर आप वेबसाइट पर पहुंच जाएंगे और वेबसाइट खुलकर कुछ इस तरीके से दिखाई देगी। तो आज हम इस वीडियो में आपको क्लियर करेंगे कि इस पर्टिकुलर फॉर्म में क्या फिल करना है, क्योंकि यहाँ पर आप देख सकते हैं कि फर्स्ट में आपका बैचलर्स डिग्री पूछ लिया गया है, सेकंड में आपसे यहाँ पर graduation with relevant business qualification पूछा गया है और थर्ड में आपको बीएड पूछा है। जब यहाँ पर बी ए, आपका बी ए बी एस सी पूछ चुके हैं, थर्ड ऑप्शन में आपका बीएड पूछ चुके हैं, तो second option में क्या फिल किया जाएगा, ये बहुत बड़ा कंफ्यूजन है सभी के लिए। तो उसको आज हम लोग क्लियर करेंगे और देखेंगे कि किस तरीके से हमें फॉर्म फिल करना है। फॉर्म फिल करते वक्त बिल्कुल ध्यान से बिना किसी जल्दबाजी के अपने फॉर्म को फिल करें, क्योंकि एक छोटी सी गलती आपके जो फी है उसको दोबारा भरवा देगी और दोबारा आपको फॉर्म फिल करना पड़ सकता है। इसीलिए वीडियो को बिना स्किप किए हुए आराम से और इत्मीनान से देखें, क्योंकि इसके थ्रू आप अपनी छोटी छोटी गलतियों से बच सकते हैं जो कि आपके फॉर्म को कैंसिल करवा देती हैं। तो बेसिकली आज हम इस क्वेश्चन का आंसर देखेंगे और देखेंगे फॉर्म कैसे फिल होता है। सबसे पहले जब आप इस वाली पर्टिकुलर वेबसाइट को लॉगिन करेंगे तो आपको ये पेज दिखाई देगा। इस पेज पर खुलने के बाद यहाँ आपको दिखाई देगा सबसे ऊपर एडवर्टाइजमेंट 2021, यहाँ पर आपको यहाँ विज्ञप्ति दिखाई देगी, एडवर्टाइजमेंट दोनों, इसमें सारे आपके रूल्स मिल जाएंगे आपको, आप कितनी वैकेंसीज हैं, आपकी कितनी qualification होनी चाहिए, एज लिमिट क्या है, creamy layer, non creamy layer, ये सारी चीजों को अच्छी तरीके से डिस्क्राइब किया हुआ है। तो आप चाहे तो इनको डाउनलोड कर कर पढ़ सकते हैं। फिर उसके बाद आपको क्या करना है, आपको इस, अगर आपको यहाँ पर अप्लाई करना है तो आप यहाँ पर क्लिक here to apply पर क्लिक करेंगे तो आप डायरेक्टली परीक्षा वाले पेज पर पहुंच जाएंगे, जहां से आप अपना फॉर्म फिल कर सकते हैं। देखिए यहाँ पर भी आपको एडवर्टाइजमेंट मिल जाएगा, यहाँ पर टीजीटी और पीजीटी दोनों के एडवर्टाइजमेंट्स मिल जाएंगे। और अगर आपको सीधे रजिस्ट्रेशन करना है तो कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन पर आप जाकर क्लिक करेंगे और जब वहां क्लिक करेंगे तो यहाँ आपको दो ऑप्शंस मिलेंगे, एक आपको मिलेगा टीजीटी यानी कि ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर्स का और दूसरा पीजीटी यानी कि पोस्ट ग्रेजुएट टीचर का। तो हमें क्या करना है, हमें भरना है टीजीटी का यानी कि ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर का। तो हम इस पर आगे क्लिक करेंगे तो वहाँ देखेंगे कि बहुत सारे सब्जेक्ट्स की वैकेंसीज हैं। उन वैकेंसीज में सारे ही उन्होंने अपनी आ, आ, वेतन कितना है, परमानेंट है, कैसा है, सारी चीजें दे रखी हैं। तो हमें किसका भरना है, हम यहाँ बात कर रहे हैं होम साइंस की, तो हम फोर्थ नंबर पर होम साइंस वाले को सिलेक्ट कर लेंगे और यहाँ पर रजिस्ट्रेशन का बटन दबाएंगे। अगर आपको अगर आपको विज्ञप्ति देखनी है तो व्यू पर क्लिक करेंगे और अगर आपको रजिस्ट्रेशन करना है तो आप डायरेक्टली रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करेंगे। रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करने के बाद आपको कुछ इस तरीके का पेज दिखाई देगा। इस पेज में आपको बिल्कुल क्लियरली बताया गया है कि आपको क्या डॉक्यूमेंट्स चाहिए रहेंगे, किस किस को बेनिफिट है, ईडब्ल्यूएस वालों का आ, क्या है, और जो भूतपूर्व सैनिक हैं, जो विकलांग हैं, या फिर आ, जो जो कि डोमिसाइल क्या से लगेगा, या फिर आपकी इंटरमीडिएट और ये सारी डॉक्यूमेंट्स चाहिए आपको, आपको एक फोन चाहिए जिस फोन नंबर आपका एंटर होगा, आपका एक ईमेल एड्रेस चाहिए। तो ये सारी चीजें आपको जो जो रिक्वायर्ड है इन्होंने पहले ही बता दी हैं टर्म्स एंड कंडीशंस के साथ में। और इसी साथ में यहाँ इन्होंने रेड जो हाईलाइटेड अपने इंक से लिखा हुआ है बिल्कुल कि आपका जो भी आप फॉर्म फिल करेंगे वो आपका अंतिम फॉर्म होगा, उसमें कोई भी संशोधन के लिए आपको ऑप्शन नहीं मिलेगा। अगर आपने कोई भी गलती कर दी है तो फॉर्म को दोबारा से फिल कर दें, क्योंकि यहाँ पर इन लोगों ने स्ट्रिक्टली क्लियरली अपने आ, पहले ही प्रोसीड करने से पहले बता दिया है कि आपको संशोधन के लिए कोई भी ऑप्शन आगे नहीं दिया जाएगा। तो अगर आपसे कोई भी छोटी भी गलती हुई है तो आप उसको यहीं के यहीं दूसरा फॉर्म फिल करके दोबारा से फीस सबमिट करके अपनी गलती को सुधार कर सकते हैं, क्योंकि आगे आपको इसको सही करने का मौका नहीं दिया जाएगा। जब आप ये सारी चीजें पढ़ लेते हैं तो यहाँ पर आपको ये नीचे ऑप्शन दिखाई दे रहा है, यहाँ पर आपको ऑन करना है बटन और I accept पर क्लिक करना है। जब आप I accept accept पर क्लिक करेंगे तब आप इस तरीके से एक पेज पर पहुंचेंगे। इस पेज पर पहुंचने के बाद में यहाँ आपसे पूछ रहे हैं क्या आपने 2020 में जो विज्ञप्ति निकली थी उसमें आवेदन किया था। अगर आपने आवेदन किया था तो हाँ अथवा नहीं अथवा नहीं पर आप क्लिक कर देंगे। क्योंकि हमने यहाँ पर आवेदन किया था तो हमने यस पर क्लिक किया है और यस पर क्लिक करने के बाद में यहाँ पर हमारे पास में इन्होंने बताया है आपको पहले अपना रजिस्ट्रेशन नंबर ऐड करना है, रजिस्ट्रेशन नंबर ऐड करना है आपको, और उसके बाद में आपको अपना वेरिफिकेशन कोड यहाँ ऐड करना है। ये जब आप ऐड कर देंगे तो प्रोसीड पर क्लिक करेंगे। प्रोसीड पर क्लिक करने के बाद में यहाँ आपके पास आपका रजिस्ट्रेशन नंबर आ जाएगा, आपका एडवर्टाइजमेंट पोस्ट आ जाएगी, आपका कैंडिडेट नंबर, मतलब आपकी सारी ही आपकी जानकारी खुलकर आ जाएगी। आप यहाँ पर उसके बाद क्लिक करेंगे तो उसके बाद में आप पहुँच जाएँगे एक पेज पर जहाँ पर आपकी सारी बेसिक डिटेल्स दी गई हैं। सारी बेसिक डिटेल्स में आपको कुछ ऑटोमेटिकली फिल मिलेंगी और कुछ आपको दोबारा से एंटर करनी पड़ेंगी। जब आप इनकी दोबारा से एंट्री करेंगे तो वहाँ पर बिल्कुल एहतियात के साथ में और बहुत ध्यान से फिल करें, अदरवाइज आपको अगेन मैं कहूँगी कि संशोधन का कोई भी ऑप्शन नहीं है। तो यहाँ सारी ही बेसिक इंफॉर्मेशन को आप बिल्कुल अच्छी तरीके से फिल करेंगे, जहाँ पर आपका नेम, फादर्स नेम, आपकी एजुकेशन, आपका डोमिसाइल से रिलेटेड सारे ही क्वेश्चंस को फिल करवाया जाएगा। उसके बाद में यहाँ आता है आपका, जब आप अपनी बेसिक इंफॉर्मेशन को फिल कर देते हैं तो बेसिक इंफॉर्मेशन फिल करने के बाद में आपका यहाँ पर qualification से रिलेटेड ऑप्शंस आते हैं। qualification में आपसे यहाँ पर बैचलर डिग्री के बारे में पूछा है, फिर ग्रेजुएट डिग्री के बारे में बोला है, फिर बीएड का पूछा हुआ है। इस तरीके से आपको डिफरेंट चीजों के बारे में पूछा गया है। इन सभी को आपको फिल करना है। जो चीजें मैंडेटरी हैं उनको येस करके आपको मैंडेटरी में फिल करना है, और जो मैंडेटरी नहीं है तो उनको आप छोड़ सकते हैं, उनमें नो क्लिक करके आप छोड़ देंगे। तो यहाँ पर जो हमारा बेसिक और सबसे बड़ा जो क्वेश्चन है वो है कि इस सेकेंड ऑप्शन में क्या फिल करना है, तो उसी के बारे में हम आपको बताते हैं विद प्रूफ कि क्यों आपको यही चीज भरनी है, क्यों आपको कुछ और नहीं भरना है, या फिर आप पर्टिकुलरली इसमें क्या भरेंगे। तो देखिए, आपको सारी चीजें पहले तो बहुत ध्यान से भरनी है, और इक्विवेलेंट वाला ऑप्शन वही स्टूडेंट चुनेंगे जो यहाँ पर इक्विवेलेंट का ऑप्शन आता है जिन्होंने एलटी किया हुआ है। अगर आप बीएड किए हुए हैं तो आपको इक्विवेलेंट वाला ऑप्शन चूज नहीं करना है, अदरवाइज आपका फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा। तो इक्विवेलेंट का ऑप्शन पहले तो वो लोग चुने जिन्होंने बीएड नहीं किया है, उसके अलावा कुछ और किया है। इसी तरीके से यहाँ आपको बहुत सारे ऑप्शंस हैं, जैसे आपने बीए होम साइंस किया है, बीएससी होम साइंस किया है, या फिर बीए डोमेस्टिक साइंस किया है, या फिर आपने होम इकोनॉमिक्स में किया है। तो जो भी आपका रिलेवेंट आपका लेडी इरविन वाला है, या जो भी आपका रिलेवेंट आपका कोर्स है, आप उसको सिलेक्ट कर लेंगे और उसके बाद में आप उसकी सारी इन्फॉर्मेशन भर देंगे कि ईयर क्या थी, परसेंटेज क्या थी आपकी, ये सारी चीजें भर देंगे। फिर उसके बाद जब हमारा पॉइंट टू आएगा तो इसमें भी आपको अपनी ग्रेजुएशन की डिग्री की इंफॉर्मेशन यहाँ पर प्रोवाइड करनी है। देखिए, यहाँ आपसे पूछा हुआ है graduation with relevant business qualification in the sequence of government order number this this this, और उन्होंने डेट बताई हुई है इसके अकॉर्डिंग। इसमें ये आपको देखिए यहाँ पर मैंडेटरी दिया हुआ है ग्रुप वन, ग्रुप वन वो लोग हैं यहाँ पर जिन्होंने ग्रुप वन वो स्टूडेंट वो लोग भरेंगे जिन्होंने यहाँ पर पहले से फॉर्म फिल किया हुआ है या फिर जिनकी जिन्होंने बीएड किया हुआ है। तो ये फिल करने के बाद में आपको यहाँ पर सारी ही अपनी इंफॉर्मेशन देनी है, इशू डेट वगैरह ये सारी देनी है। यहाँ पर आपको क्या भरना है, आपकी बैचलर्स डिग्री की सारी इंफॉर्मेशन भरनी है जो ग्रेजुएशन की आपकी डिग्री है। अब आप जब आप यहाँ पर मैंने जैसे बताया था कि इक्विवेलेंट वाला चूज नहीं करेंगे अगर आपने बीएड किया हुआ है तो सिर्फ प्लीज सिलेक्ट पर करके छोड़ देंगे। तो ये मैं आपको पहले बता चुकी हूँ। तो यहाँ पर अब आपको बता देती हूँ कि यहाँ इस पर्टिकुलर वाले आपके उस स्लाइड में, यानी कि इस पर्टिकुलर वाले आपके पॉइंट में आपको बैचलर्स की डिग्री का ही इंफॉर्मेशन क्यों देनी है। देखिए यहाँ पर आपसे पूछा गया है या तो आप गृह विज्ञान अर्थशास्त्र यानी कि इकोनॉमिक्स से हो, या फिर डोमेस्टिक साइंस से हो, या फिर आप होम आर्ट से हो, ये इनमें से कोई हो अथवा लगा के फिर आपको यहाँ ऑप्शन में दे रखा है आपने गृह विज्ञान महाविद्यालय इलाहाबाद से टीसी किया हो। अगर आप ये भी नहीं है अथवा लगाकर आपको लेडी इरविन कॉलेज दिल्ली का डिप्लोमा हो आपके पास में, और साथ में यहाँ पे आपको टिप्पणी दी हुई है यानी कि एक नोट दिया हुआ है, भारत में विविध, भारत में विधि द्वारा स्थापित किसी मान्य मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से स्नातक उपाधि शासना संख्या, शासनादेश संख्या ये इसके अनुक्रम में, यानी कि आपको जो डिग्री है इसके अकॉर्डिंग ये देखिए सेम टू सेम आपकी ये जो संख्या है वो यहाँ पर भी आपको प्रोवाइड की गई है, एज it is है, आप चाहे तो मैच कर सकते हैं, ये आपको यहाँ बोला गया है। तो आपकी इन सारी ही जो आपकी ये तीनों ही जो इन्होंने ऑप्शन दे रखे हैं, इनकी जो भी डिटेल्स हैं, जो भी आप इसमें से जिस भी कैटेगरी में लाया करते हैं वो ऑप्शन फिल करेंगे, वो बैचलर्स की डिग्री फिल करेंगे और ये वाला जो शासनादेश है वो यहाँ पर लागू होगा, तो आपकी बैचलर्स की डिग्री का इंफॉर्मेशन सारी फिल की जाएगी। जैसे कि यहाँ पर बताया गया एसेंशियल क्वालिफिकेशंस में क्या क्या चाहिए, इन्हें bachelor degree in home science चाहिए from a recognised university establish by the law of India, और ग्रेजुएशन में ग्रेजुएशन वाली डिग्री चाहिए जो कि आपकी पर्टिकुलरली ये ऑर्डर नंबर की इन्होंने मांगी है, तो यही ऑर्डर नंबर देखिए यहाँ पूछा गया है, तो आपको यही फिल करना है यहाँ पर। उसके बाद में आपको बीएड मांगा है, और अगर आपने फोर ईयर बीएड यानी कि इंटीग्रेटेड वाला किया है तो आपको यहाँ पर इंटीग्रेटेड वाले फॉर्म पर क्लिक करना है, अदरवाइज आप इसको नो कर देंगे। मैं इसमें ये इंटीग्रेटेड वाले जिन्होंने बीए, बीएससी या बीए या फिर बीए या बीएससी जो भी किया है उसके साथ में बीएड इंटीग्रेटेड में किया है, तो वो लोग इसको क्लिक कर लेंगे, उसको चूज कर लेंगे। यहाँ पर जो ग्रुप वन की बात हो रही थी, ये ग्रुप वन वो लोग हैं जिन्होंने इंटीग्रेटेड नहीं किया है, ग्रुप टू वो लोग हैं जिन्होंने इंटीग्रेटेड किया है। तो यहाँ पर आप इस तरीके से सिलेक्ट कर लेंगे और आपका फॉर्म आसानी से फिल हो जाएगा, कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। इन केस तब भी आपको कोई भी प्रॉब्लम है, कोई भी कंफ्यूजन हो रहा है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, आपको डेफिनेटली यहाँ जवाब दिया जाएगा। और कोई भी बहुत आनन फानन में मैंने आपको वीडियो इसलिए अपलोड नहीं की क्योंकि प्रॉपर नॉलेज और प्रॉपर इंफॉर्मेशन होना जरूरी है, अदरवाइज आपका फॉर्म गलत हो सकता है। इसीलिए आपको ध्यान रखना है कि आपको इस वाले ऑप्शन में सेकंड में आपकी बैचलर्स यानी कि बीए की, बीएससी की जो भी डिग्री है वो यहाँ फिल करनी है, क्योंकि ऐसा हो सकता है कि किसी स्टूडेंट ने जैसा कि यहाँ पर कहा गया है कि ये डिप्लोमा है, उन्होंने डिप्लोमा के बेसिस पे भरा तो उन्होंने बीए भी तो किया होगा, तो वो बीए की इंफॉर्मेशन भरेंगे और यहाँ पर वो डिप्लोमा वाला ऑप्शन सिलेक्ट कर लेंगे, क्योंकि इक्विवेलेंट यहाँ पर ये लोग equalilant qualification का भी ऑप्शन दे रहे हैं, लेकिन यहाँ इक्विवेलेंट का नहीं दे रहे हैं। तो इसीलिए यहाँ पर ये डिप्लोमा वाले स्टूडेंट्स भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन ग्रेजुएशन भी आपने किया होगा तो वो जरूरी है, इसीलिए यहाँ पर आपको ग्रेजुएशन की इंफॉर्मेशन देनी है। अगर आप, आपके पास कोई डिप्लोमा नहीं है, आप बीए या बीएससी हैं डायरेक्टली, तो आप दोनों जगह पर सेम इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करेंगे। I hope ये वीडियो आपको हेल्पफुल रहेगा, जितने भी क्वेश्चंस हैं उन सभी को आपके सॉल्व करेगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकन को प्रेस करें और ऑल पर क्लिक करें, जिससे सारे लेटेस्ट वीडियो आपको मिलते रहें। Thank you for watching my video and have a good day. Bye bye.